कोई विमनोख अपना टेट परन अते अपनियां रोज दियां लोडां पूरियां करन लई कोई ना कोई काम करदा है अते उस काम बदले उसनू कोज न कोज आमदन हुदी है अते अपनी उस आमदन दा कोज पाग वो अपनियां लोडां अपते खर्च कर दिन्दा है अते आमदन दे उस बक्त की पागनू जो उसको बच जन्दा है अर्थ शास्तर विच किस नू बज़त क्या है जन्दा है प्यारे उद्यार्थियो मैं हाँ द्विंदर शर्मा समाज कवग्यान अद्यापक जिला कपूर तुलाता हूँ अज मैं तो अडिली लेके आया हाँ दसमी जमादी समाज कवग्यान दे अर्थ शास्तर दे पाठ पहले मुडलियां तार नावा सबंदी कोश जानकारियां लेके प्यारे वद्यार्थियो इस तो पहला के मैं पूरन रुजगार दी इस मुडलितार नाश बंदी तो अडिनार कोश जानकारी सांजी करना तो अनुमै ये दसमी जमादा हां के हुण तक्त मैं तो आटे नाड राष्टरी आमदन उपपोग प्रतिव्यक्ति आमदन बचत नवेश उनजी निर्मान अते छुपी होई बेरुजगारी सबंदी तार नावा सांजीयां कर चुक का हां पूरन रुजगार सबंदी कुछ जानकारीयां सांजीयां करन जा रहा हूं पूरन रुजगार की हुंदा है पूरन रुजगार आम तो औरते पूरन रुजगार शबत तो पाव उस हलाद तो हुंदा है जिस विच कोई वी मनुख बेरुजगार नहीं हुंदा पर असल वि तो विच्वी कई तरह दियां बे रुजगारियां पाईयां जन्दियां हां। अर्थ शास्त्री पूरन रुजगार शबद दी वर्तों एक अजही हालत ली करदे हन। जिस विच आम तौर ते उन्हा सारे विक्तियां नू रुजगार मिल जन्दा है। जो मिझ्दूरी दी वर्तमांदार ते कम करन ली तियार हूं दे हन। इस सुबंदी प्रफेसर लर्णर ने उन्हा रुजगार दी परिवाशा दिन दियां इस तरह के हाँ है के पूरन रुजगार ओो हालत है जेस विच उ सारे लोक मजदूरी दियां वर्तमान दरावते कम करन दे इशुक होन अते उनानू बिना किसे अख्याई दे कम भी मिल जावे। प्रफेसर हैंसन दे शब्दा मेंच पूरन रुजगार तोंपाव अन इशुक बे रुजगारी दी हूंद तो है। अन इशुक बे रुजगारी की हूंदी वहेगी। अन इशुक बे रुजगारी ओ हालत है जेस विच किर्ती मजदूरी दी वर्तमान दारपुत्ते कम करन लेई त्यार होन पर उनानू कम नाम ले। प्रमप्रावादी अर्थशाच्त्री ए मंदेहन के अजही हालत आम दौरते संभव नहीं हुंदी। पर वह एवी मंदेहन के जीकर तरविच अन इशुक बे रुजगारी आ जावे अते पूर्णा किसम दियां बे रुजगारी आ पाईया जान तामी अजही हालत नू पू पूर्णा रुजगार किहा जान दा है। सो पूर्णा रुजगार दी स्थिती विच वक्ष वक्ष तरंदियां जिडियां बे रुजगारियां हो पाईया जान दियां हन। पुराणे अर्थशाच्त्री जिडे सन जिडे प्रमप्रावादी अर्थशाच्त्री सन उना दे अन्सार किसे भी अर्थ विवस्ता वेच पूरन रुजगार दी हालत वेच हेट लिखिया, किसमालिया, बेरुजगारिया, पहियां सब तों पहले नमबर दे है। इस शुक बेरुजगारी इच हम लान 맞 ए कि जपिशने हूं किसे मिनुकषगे कामता हु उसनों बजार दीते कीमते मजधूरी भी मिल सकती हुंदी है पर इस दे बावजूद भी उहों इंसान काम करनों त्यार नहीं हुंदा जही बेरोजगारी नों इश्चुक बेरोजगारी किहा जन्ता है इस तो बाद आंदी है संगर शात्मिक बेरोजगारी ये बेरोजगारी ओ बेरोजगारी हुंदी है जदों किसे समय कच्चे माल दी काट हो जान्दी है मजदूरां विच गती हीनता भी हो सकती है वशिश किसमा देरोजगार सुबंदी मौक्यां दी काट भी हो सकती है जा मशीन दी तोटपा जहून कारन कुछ समय ले जदो कम रुक जन्ता है उस समय दी जो बेरोजगारी हुंदी है उसनों संगर शात्मक बेरोजगारी किहा जन्ता है कोस्तों अग्य है मौसमी बेरोजगारी जिवें के इस देना तो ही सपस्ट हो जन्ता है कि कई वेड़े कई समय मौसम दे कारण भी बेरोजगारी हो जन्ती है मौसम फैशन अते रुची दे कारण परवर्तन जदू हंदे हन उना परवर्तना कारण जेड़ी बेरो बेरोजगारी केंदे हां और इस दी सब्वडीवदारन सर्दियां देविच जदो बर्प बनाउन देकार खाने बंद हो जांदे हां तां उस समें दी बेरोजगारी नूं मौसमी बेरोजगारी केहा जांदा है सो चार नंबर दे है स्रंचनात्मक बेरोजगारी ये बेरोजगारी अर्थ विवस्था विच्छ होन वाड़े स्रंचनात्मक परवर्तन आदे कारण हंदी है जिमें देश देनर्यात वपार विच्छ होन वाड़े परवर्तन हां इस तो बात आदी है तक्निक की बेरोजगार बच्यों उतबाधन तक्निकां विच कई वार कई तरह दे प्रवर्तन वियों दे हैं जिस कारण मजदूरानों कुछ तकलीफां कुछ खठनाईयां दा सामना करना पेंदा है जिवें अपना गल करिये के मजदूरानों नमियां मशीना जदो दितियां जम लियां हन ता उन आनों मशीना जदो चलाउनियां नहीं आउं दियां ता इस बेरोजगारी नों तक्निकी बेरोजगारी कहा जन्दा है इस दी बहुत बड़ी उदारन है कि जदो पारत विच कंप्यूटर आया ताँ पारत दियां बहुत सारियां बैंकाने करमचारियां नों कंप्यूटर चलावना नहीं सियोंदा सो उस समय बहुत सारे करमचारी अपनी इश्या दे नाल रिटायर्मेंट ले गए अते बहुत सारे करमचारियां ने कंप्यूटर सिख लेया अते वो आज वी काम कर रहे हन सो तक्नीक विच परवर्तन ओन नाल जेड़ी बेरोजगारी अंदी है उस बेरोजगारी नों तक्नीक की बेरोजगारी किहा जन्दा है तो आपना जे उपरलियां बेरोजगारियां दे हुन्दयां भी अर्थ विश्चा वेच आण इश्चुक बेरोजगारी नहीं आउंदी ता अजही स्थिती नूहीं पूरन रोजगार किहा जन्दा है इस तो बाद हुना आपना गर्द करदे हां मुद्रा सफिती दी मुद्रा सफिती बच्चो डिक्शनरी दे विच मुद्रा कोशनू अंग्रेजजी दे विच इन्फलेशन भी क्या जन्दा है जेस दा अर्थ है फैलाव जावादा जवें ज़दों असी फोटवाल दे बलैटर विच हवापा रह हुने हां इसे तरा ही कीमत पदर दे सबाने विच इन्फलेशन ज़ा मुद्रा सफिती दा अर्थ है की चीमत predदर विच होण वाड़े लगा तारवादे नु मुद्रा सफिती कहा जन्दा है शफीरो जी दे अंसार मुद्रास फिती सदारन कीमत पद्दर विच होन वाड़ा निरंतर अते बहुत ज्यादा वादा हुंदा है इससे तरह प्रफेसर पीटरसन ने सदारन कीमत पद्दर विच होन वाड़े सथाई अते लगातार वादेनू मुद्रास फिती कहा सी उप्रोपित विचारा देदारते असी कह सकते हां कि किसे अर्थ मिवस्था विच कीमता विच हून वाड़े लगातार वादेनू मुदरा स्फिती किहा जन्दा है किसे अर्थ मिवस्था विच वस्थोऑन दी मांग उन्हा दी पूर्थी दो वद जन्दी है ता उन्हा वस्थोऑन विच बेत तहाशा बादा होन लगदा है जिस कारण मुदरा स्फिती दे छालात पैदा हो जांदे हैं। इस दियुदारन आपां पारत विच प्याज दियां कीम्ता तो हिला लेने हैं। कि प्याज दिया कीम्तां कदि T2 आफ़ा किलो हंदी हैं। टे मिप्याज एक सोपजार पैकिलो तक पहुंग जांदा है। उस दा कारण सिर्फ इना ही हुंदा है कि जदों किसे वस्तू दी मांग उस दी सपलाईतों उस दी पूर्तीतों वद जान दी है सारे ही इको चीज नू खरीदना चाउंदे हान अते ओ चीज बजार वेच अवेलेबल नहीं हुंदी उपलाउद नहीं हुंदी ता जही हालत वेच ओस चीज दिया कीम्तां असमान नू शून लग पेंदिया हान सो कीम्तां दे वद नू और लगातार वद नू मुदरास्पिती किहा जानदा है हुन अपन गल कर दे हां सरकारी बजट दी सरकारी बजट की हुंदा है असी बहुत वार सुनेया है सरकार दा बजट आ गया है बजट वेच एस्तरानियां गलाहान ओस्तरानियां गलाहान तो ये बजट नो असी आज पढ़ांगे कि सरकारी बजट हुंदा की है हर एक देश्दी सरकार अपने देश्दी प्रस्तावित आमदन अते खर्चे दा ब्योरा त्यार करदी है जिसनों सरकारी बजट किया जानदा है सरकारी बजट सरकार राही प्रस्तावित आमदन ते खर्चयां दा ब्योरा हुंदा है ते असी देख दे हां के साड़ी सरकार भी हर साल ठाई फरवरी नो अपना बजट लोग सबावेच पेश कर दी है सरकारी बजट तेन तरादा हुंदा है संतोलेत बजट ओ बजट हुंदा है जेस विच आमदन ते खर्च परापर हुंदे है सरकार नो जिन्नी आमदन हो रही हुंदी है सरकार ओस सारी आमदन नो लोकाओं पर सरल जनत कम्माँ पर खर्च दिन दी है ओस बजट नो संतोलेत बजट केंदे है इस विच ना कोई फैदा हुंदा है ते ना कोई नुकसान अजहे बजट नू संतोलित बजट किहा जन्दा है नंबर दो बच्चत दा बजट जिवे के इस दे ना तो ही पता लग जन्दा है कि ओ बजट जिस वेच सरकार दी आंदन वाद हुंदी है पर उस दे खर्चे काट हुंदे हन इस परकार दा बजट कुल मांग वेच वाते दी स्थिती लई उचित होंता है सो जदों सरकार दे खर्चे काट हून ते सरकार दी आमदन जादी होए इस बजट नों सी बच्चत दा बजट आफ दे हाँ आते नमबर तेंटे सी देखिए यस बजट दाना है काटी दा बजट जिवें कि इस दे विदन आतो पता लगदा है कि सरकार दी आमदन काट हून दी है सरकार दे खर्च जादे हून दे हन इसंद गई दे हन फर इर्थ्षाष्टर वेच काटी दा बजट ओ बजट है जिस वेच सरकार दा खर्च उस दी आमदन तों ज्यादा हुंदा है जिस कारण कुल मांग वेच वद्धा हुंदा है किस तरह दा बजट कुल मांग वेच कमे लई कमे दी हालत वेच उचित हुंदा है उन पारस सरकार दे बजट दे विच हेट लिखिया मद्दा हाँ आप आहिना नू एक उदारन वजों दीख दे हाँ आमदन दीख दे हाँ उन असी दीख दे हाँ के सरकार नू आमदन कित्तों होंदी है बच्चो सरकार मों आमदन आमत औरते प्रतक्त निगम करातो हुंदी है जिवें इंकम टेक्स असी कहने हैं आमदन कर ठीक है जी निर्यात कर अयात कर उतपादन कर केंदरी विक्री कर व्याज कर बहुत बहुत इस तरहां दे जीड़े कारहन, बहुत इस तरहां दे टेक्स अनक्स, चार्ज ड्यूंटी है, सरकार वह सारे टेक्स जीड़े है, उहो प्रापत कर दी है जिस तो सरकार नूं आमधर हुन दी है नमबर दो पे उन खर्च दी ये उन खर्च दी ये सरकार खर्च दी किते है पैसे ता सरकार ने खटे कर ले टेक्सा दो उन खर्च दी किते ये सरकार किते कर्च कर दी है सुरख्या दे कर दी है पुलिस दे कर दी है साथी आर्मी दे कर दी है पुलिस दे कर दी है परशाशन द चल रहा है उन्हादे विच काम करण वाड़यानु जो तन खा दिन्दी है जो राकर खाब सरकार कर रही है उदे खर्च फिर उस्तों बाद सिखे आते एजूकेशन ते खर्च किन्ने स्कूल हान जिते द्यापक हान जिते बच्यानु फ्री बड़ाया जंदा है सो उदे खर् मतलब हस्पतालां दे विच डॉक्टर लगे होय हनु ते दुवाईयां दित्ती जांदी हनु ये सारा समाज कलियान समाज कलियान दा मतलब मैं ये कैसा कदा हां जिमें पंजाव दे विच जापारत विच जिडे बजुर्ग हन उना नु पेंचन दिती जांदी है विद्वा पंचन दिती जांदी है बच्यानु वजीफे दित्ते जांदी है इसम समाज कलियान क्या जांदा है समाज दा कलियान करना उदजोग ते खर्च खित्ती बाड़ी ते खर्च नियोजन ते खर्च पेंडू विकास ये सारियां ओची जान जेना उपर सरकार खर्च करती है काटे दी वेत विवस्था की हुंदी है जदों किसे अर्थ विवस्था वेच सरकार वल्लों कीता जानवाडा खर्च उस दी सारे वसीलियां दी आमदंतों पद जन्दा है अतिस सरकार इस काटे नूं केंदरी बैंकतों करजा लेके जां उदार लेके पूरा कर दी है तां इस नूं काटे दी वेत विवस्था के हाजन्दा है जिवें बच्चे वापां अपनी उदार रनेने हां के मान लोग साठी आमदं सौर प्या है असीं उस आधा सौर प्या एक दिन वीच ही खर्च लेंदे हां उस नूं बाद सम्होर पैसे चाहिए दे हुन दे हां उस चीजां साथियां होर ख्रिदन वाणियां रहे जान दिया हां सो जदों असीं वो चीज़ां कितियों उदार लेंदे हां जा किसे को पैसे मांगे लेंदे हां इससे विवस्ता हुनूं काटे दी वेते विवस्ता किया जन्दा है और ये चीज़ां सरकार दे नाड़ भी हुंदियां हां सो सरकार की कारदी है सरकार एक पारति केंदरी बैंक है जेसनों आपका कहिने हां रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ठीक है जी जेडी बैंक नोट शाब दी है जाटे उबैंक तो सरकार भी कई वार उसको करजा लेंदी है उसको करजा लेके उदार पैसे लेके जो अपने काम है उना नू जदो पूरा कर दी है ताँ इस अवस्था नू काटे दी विद विवस्था किहा जानता है। सरकार इस काटे नू पूरा करन लेई हेट दित्ते तरीक्यानाण पूरा करन दी जतन कर दी है। हुन सरकार ने पैसे ता ले ले, कर्जा ता ले ले, हुन पूरा के में करना है, वो इस तरह कर दी है, केंदरी बैंक कोड़ों कर्जा जां उदार लेके सरकार अपना का टाप पूरा कर दी है, अते केंदरी बैंक एक कर्जा वद नोट शाप के दिन दी है, उन जदों उदे को पैसे लेंड जाने सरकार ने बैंक वात नोट भी शाप सकती है इस तों बाद सरकारी खजाने में विच प्रई नगद जमानों कडवा के सरकार अपना का टापूरा करन्दा यतन कर सकती है बचो अपन पता है ना अपने विच्चों बहुत सारे लोकाने बैंक विच पैसे जमा करवाए होए हुन देहन जिस बदले बैंक सानूं दे आज दिन्दी है तो लोड पैंड थे सरकार उनना पैस यानूं वर्त भी सकती है ठीक है जी नंबर तिन सरकार रिजर्व बैंक जा केंदरी बैंक द्वारा जारी कीती गई मुदरा तो बिनावी और मुदरा जारी करके भी एक अटा पूरा करंदी कोशिश कर सकती है इन्ना तिन्ना त्रिक्यानाड मुद्रा दी पूर्ती वेच वादा होगा है। जिस कारण कीमता दे पदर वेच वादा होना शुरूर हो जानगा है। पार्त सरकार अपने काटे दीवेत विवस्था नू रजरब बैंक तों ही उदार लेके पूरा कर दी है। अति इस दे बदले विच सरकार नू रजर बैंक आपना रजरब फंड रख के नवे नोट छाब के सरकार नू उदार जां कर जा दे दिन्धी है। हून आप अंगल कर दे हां सरव जनक वेत दी सरव जनक वेत बच्यों सरव जनक जिड़ा वेत है ये दूश अब्दां तो मिलके बढ़िया है एक सरव जनक ते दूसरा वेत सरव जनक दा मतलव की है सरव जनक सारी जनता सो जेड़ा जनता दा समोह है जेस दी प्रतिनिदता सरकार कर दी है अते वेत दा अर्थ है मौदरिक साधन सो अर्थ शाष्तर दे जेस पाग वेच सरकार दी आंदन अते खर्च सबंदी समस्यावां दा अधियन कीता जन्दा है उसनों सरव जनक वेत किया जन्दा है इसलिए सरकार सरव जनक वेत वेच सरकारी संस्तामा जिमिक केंदरी राज केंदरी राज अते स्थाने की सरकारा दे मसले आधा अधियन है सरकार दी आंदन दे साधन दें सरकार नूं आंदन कित्थूं कित्थों हों धी हैं रह नहीं सबस्पढ़ागे सबना आपक दोचा के परतक कर नेहां जोंसे व्यक्षी रहीं डिखने सर्कार पैसा कित्थों कित्थों जिस उपर इह कनूनी तोर्ते लगाया जानता है जिमें आमदन कर उपहार कर निजम कर संपती कर जैदाद कर यह सारे जड़े करहन इह परतक करहन सरकार इन्ना करांतों पैसे अकठे कर दी है इस तो बाद नंबर अमदा है आपरतक करदा यह वी सरकार दी आमदन दा एक सादन है और प्रफैसर डाल्टन जी दे अन्सार अवपरतक कर वो करहन जो लगाये तां किसे एक व्यक्तिते जान दे हन पर उन्ना दा अंचक जांपूरण पगतान कोई होर व्यक्तिन करना पैंदा है जिवें आपां गल करिए के सरकार टेक्स तां दुकान दार दे लांदी है प पर इस दा सारा जुडा पार है वो गראहक उपर पेंदा है ज़व कर्ण कर दन्ना है अपने गरहक पावसाडे कुणों वस्वूल कर लें दा है अब परताक्त कर दिया कुछ गोरदार ना है जमें विक्री कर जिन्हों अपना सेल टैक्स करें ने हैं उतपादन कर प्रडक्षन टैक्स मनरंजन कर असी वेलमा देखन जाने हां वो सुपर भी टैक्स लगदा है अजात कर निर्जात कर असी वार हम कोई चीज मंगान देहां सानू वो सुपर टैक्स देना पेंदा है असी वार कोई चीज पेज देहां निर्जात कर देहां वो सुपर भी सानू टैक्स देना पेंदा है इसनू निर्जात कर किया जन्दा है हुन अग्गेगल है सर्वजनक करजे सर्वजनक करजा की हुंदा है सर्वजनक करजा हर एक सरकार अपने खर्चयानों पूरे करन लई कई परकार देजडे करजे हन पुहो लेंदी है इना करजयानों सर्वजनक करजे किहा जन्दा है सरव जनक करजियां दा अर्थ सरकार रही ले गया सारे किसमा दे करजियां तो है इस विच देश दे आंतरिक साधना तो अते वो देश शां तो ले गया दोनों परकार दे करजिये जडे है उहो शामल किते जान दे हन हम इन्हों मुखरू 같은데 यह दो तरहने हम नंभर एक आंत्रे का टे नंभर दो जिड़ी असी बारों लहीं है अंत्रेक करज्या हूं जो किसे देश दे अंदर उस देश दी जन्ता यतोँ बैंका आदविति संस्थामादों प्रापत कित्ते जा सकाते हैं और यह उस देश दी मुद्रा दे वीच हूं दे हूं इनना दे मूलता नते व्याज दा बगतान वी देश दी मुद्रा वेच ही कीता जानदा है पात सरकार आंतरिक करजे नूं कई परकार दे बॉंड पत्रा नूं जारी करके एकठा कर दी है जिवें इन्दरा विकास पत्तर, नेशनल बच्चत सर्टिकेट ते नेशनल बच्चत स्कीमा तो लोग द्यारतियों ये ता तुसी असानी नाली समझ गए होंगे के आंतरिक करजे रपाल है के जेड़े पैसे यसी बैंका मेंचे जमा करवाई हुंदे हम जहां इन्दरा विकास पत्तर, नेशनल विकास अट्टिकेट, नेशनल बच्चत स्कीम ये सार ये जड़ियां चीज़ा है सरकार साड़े कोड़ों करजा लैंड ले ही जारी कर दी है इस तो बाद अपंगल कर दे हां वदेशी करजे री ठीक है जी वदेशी करजा वदेशी अते अंतर रास्टरी संस्थामा तो जदो असी करजा लेने हां वदेशी बैंका तो जो करजा लेने हां उस करजे रूँ असीं वदेशी करजा गेने हां और एक करजा ही वदेशी मुदरा विच ही ले आ जानदा है ते इस दा जिड़ा व्याज हमदा है उदा पुगतानवी वदेशी मुद्रा विच ही किता जानदा है इस तोंगे है वदेशी सहता अर्थ शास्तर विच वदेशी सहता दा अर्थ विस्तरित शब्दानिच किता जानदा है इस तो पाव है कि वदेशा तो जदो असी पूंजी लेने हां, वदेशा तो जदो असी करजा लेने हां, वदेशा तो जदो असी अनुदान वी लेने हां, इसनों वदेशी सहता क्या जन्दा है वदेशी सहता तो पाव किसे देश वेच वदेशी सरकारां वदेशन आते निजी व्यक्तियां वदेशी वपारिक संगठना वदेशी बैंका आते अंतर रास्ट्री संस्थावा द्वारा पूंजी दे नवेच जा कर्जियां ते अनुदानातों है और ए मुकतार ते तेन तर लगाई जा सकती है पहले रूप वेच वदेशी वेच लगाई जा सकती है पाव किसे विदेश वेच कमपणियां स्थाफथ जा सकती हैं दूसरा है वदेशी सह्योग यथ दे अधीन हरा था यदि स्वदेशी उदमी संजुत रूप नाढ उदम सथापत कर सकते हम। ते तीसरा रूप पोर्ट फोल्यो नवेश है। ये नवेश वदेशी कमपनिएं द्वारा किसे देश दियां कमपनिएं वेच शेर पूंजी जारेन पत्तर नाढ नवेश वेच किता जानता है। सो जी इसनों असान शब्दा वेच कहिए तां ही तिन तरह हो सकता है जां तां वदेशी कंपणी आके अपनी कोई फैक्टरी लगा सकती है जां उहू पारत दी किसे फैक्टरी वेच अपना ही सब आ सकती है ते तीसरा ये है कि वदेशी कंपणी पारत दी किसे कंपणी दे शे इस तोग है वदेशी कर्जे जिमें ना तो ही पता लगदा है कि वदेशी सरकारां तों वदेश दियाँ वपार्क संस्थामा तों अते अंतरास्ट्री संस्थामा तों प्रापत किते जान्दे हन। इस तों बाद है वदेशी अनुदान वदेशी हेल्प जे मैं अनुदान हूँ इंगलिश विच कहा ता एक किसम दी मदद भी हुदी है वदेशी अन्दान वदेशी सेयता दा ओ इस्था हुन दा है जो वदेशी सरकारां अते वदेश दिया संस्थामा तों सेयता दे रूप विच प्रापत करते जिनानू वापस नहीं करना पेंदा अते इना उपर किसे तरह दा कोई व्याज भी देना नहीं पेंदा सो वद्यातियो समा इस तो वद्ध हुन पोर इजाजत नहीं दिन दा सो मैं अखीर विच तो आड़े तो ए आस रखदा हां कि तो आड़े नाल जिनियां भी मैं इही तार नामा संजियां कीतीयां हन इक इक करके इन जिनना बारे तो आड़े नाड़ गाल कीती है तुसी उनना सारियां तार नामा वेच कुछ इंपोर्टेंट फेक्ट जो आये हन ताथ आये हन उनना नू अपनियां कापियां वेच नोट कर लेया होएगा सो एक वारी फिर मेरी तौन सारियानू सात सिरीकाल नमस्कार ठैंक्स तनवाजी